यमुनानगर में आज जगह-जगह गेहूं कटान का नजारा देखने को मिला। किसान अपने ट्रैक्टर लेकर खेतों में पहुंच रहे थे, जहां मजदूर गेहूं की कटाई कर रहे थे। इसके साथ ही ट्रैक्टर पर डीजे लगाकर किसान इस दिन को खूब धूमधाम से मना रहे थे। दरअसल गेहूं की कटाई से पहले किसानों ने अपनी उस भूमि की पूजा की जिसने सोने के रूप में गेहूं को पाल पोस कर बड़ा किया, जिसकी कटाई आज होनी थी और कटाई होते ही किसानों के चेहरे खिल उठे।
हम लोग आते हैं भाई जी, ग्यारह बंदा आते हैं, अपना कटाई कर चालू करते हैं। फिर उसके बाद पंद्रह दिन का सीजन बचता है, खेत सूखता है, उसके बाद फिर हम लोग जीरी लगाएंगे। उतना दिन से अपना बाल बच्चा को छोड़ के आते हैं, इतना दिन में बाहर से बाल बच्चा को तीन महीना टाइम दे के फिर उसके बाद जीरी उरी लगाएंगे, फिर कुछ पैसा कमाएंगे, बाल बच्चा के लिए भेजेंगे। हम्म, उसके बाद उसके बाद जीरी लगाने के बाद हम लोग चले जाएगा गाँव। बाईस किला आती, दो कुंटल कनक मिलता है, एक कुंटल ले मिलता है हम लोग का सब गोरा में, उसी में हम लोग अपना बांटते हैं ग्यारह गोरा में जी। बहुत बढ़िया है जी, हम लोग का काम चालू हो गया जी बाबूजी। हाँ, हाँ हाँ, पेट चालू हो जाएगा अब हम लोग का।
पूरे परिवार का पेट
का त्यौहार है आज और इसे हर किसान बड़ी धूमधाम से मनाता है। आज बैसाखी के इस पर्व पर किसानों ने भी अपनी फसल की कटाई शुरू कर दी है। हम भी अपने खेत में सुबह आए हैं और धरती माता की पूजा की है, माथा टेका है और प्रसाद बांटकर आज का ये त्यौहार और अपनी फसल की कटाई के साथ काम अपने खेतों में शुरू कर दिया है। पिछले साल के साथ अगर हम मुकाबला करें तो पिछले साल से इस बार फसल अच्छी है, लेकिन हर साल की तरह मौसम की मार इस बार भी किसान को झेलनी पड़ी है। मार्च में हुई लेट बारिश के कारण हर एकड़ में दस से पंद्रह प्रतिशत का नुकसान किसान को झेलना पड़ा है।
आपको बता दें कि इस बार मौसम की मार भी कई जगह देखने को मिली थी, लेकिन हरियाणा के यमुनानगर में बरसात के चलते कोई ज्यादा असर देखने को नहीं मिला। यही कारण था कि आज किसानों की गेहूं की फसल एक बम्पर फसल है, जिसे देखकर किसानों के चेहरे पर खुशी झलक रही है। वहीं कटाई करने वाले मजदूरों की माने तो जब कटाई होती है तो उनके साथ छह महीने का खर्चा भी इसी कटाई से निकलता है। अगर फसल अच्छी होती है तो जाहिर सी बात है कि उन्हें लेबर का खर्चा भी अच्छा ही मिलेगा।
इस बार पिछली बार से काफ़ी अच्छी फसल है जी। थोड़ा सा जो लास्ट में एक हफ्ता बारिश चली है उससे थोड़ा सा नुकसान है, पर फिर भी पिछली बार से काफ़ी अच्छी फसल है इस बार। तो इस बार फसल गेर के मंडी में किसान को अच्छा मुनाफा होएगा और उसके बाद जो किसान है आगे अपनी जीरी की धान की तैयारी करता है, तो फिर भी पिछली बार से काफ़ी फसल ठीक है इस बार। इसमें हम भगवान का जो इस पे हम पहले धरती माता की पूजा करके शुक्रिया अदा करते हैं कि परमात्मा ने हमारी छः महीने की जो मेहनत थी उसको उसका फल हमारे को दे दिया है। और पर आगे भी हम परमात्मा से यही उम्मीद करते हैं कि जैसे फसल इस बार ही आगे भी हमारे को यही फसल देते रहे और शुक्रिया अदा करते हैं परमात्मा का बहुत बहुत।
यमुनानगर के किसान आज बेहद खुश नजर आए, क्योंकि उन्हें सोने के रूप में ये गेहूं मिली है। अब किसानों का ये अनाज देश के कोने-कोने तक पहुंचेगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए यमुनानगर से तिलक भारद्वाज की रिपोर्ट।